हाँ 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 में सब जग जाई हर सशोक शमाही समाई हकरी हकरी सब बड़बड गईू हाँ मर्मन काहू पईू हक्षर के माध्यम से सदुरु कबीर कहते हैं कि लोग हाँ हाँ करके संसार से शले गए या आज जो जीवित हैं वे भी हाँ हाँ करते हुए संसार से जा रहे हैं हर्ष शोक सब माही समाई और संसार में सभी लोगों के मन में हर्ष और सोक समाई हुए हैं हाँ हाँ में सब जग जाई सारा संसार हाँ हाँ में जा रहा है हाँ धन हाँ मान सम्मान हाँ गुरवाई हाँ महंती हाँ पूत्र हाँ पत्नी हाँ पती हाँ पीता और ऐते भी हाई गद्दी, हाई महंती, हाई मुनिट्री, हाई मान समान सब लोग हाई हाई कर रहे हैं सब लोग हाई में पड़े हुए हैं गरीव से लेकर धनपती, खरबपती तक क्यों? हाई का कारण क्या है? त्रिशना गितने त्रिशना बढ़ेगी, उतने हाई बढ़ेगी दुख बढ़ेगा जहां हमें अनुकूलता लगती है जहां सुख का भ्रम होता है बार बार उन वस्तों का उप्योग, विश्यों का उभ्भोग करने का मन होता है जहां अनुकूलता और सुख लगता है बार बार उप्योग होता है बार बार उप्योग से आसक्ति बनती है आसक्ति से फिर उप्योग और फिर तृष्णा सुरू होता है जिनका बार बार उप्योग होगा तृष्णा वहीं बनती है आसक्ति वहीं बनती है और जिनके प्रति आसक्ति बन गई, तृष्णा बन गई कितना भी उनको उभोक्यों न किया जाए शांति संतोष नहीं मिलना है त्रिप्ति नहीं मिलना है और त्रिशना का राज्य सर्वतर दिखाई पड़ता है धन की त्रिशना है परिवार की त्रिशना है रुपीय की त्रिशना है जमिन की त्रिशना है मांसमान की तृषणा है, गदी महंती की तृषणा है, और कितनी तृषणा है, खाने पिने की तृषणा, पहने ओडने की तृषणा, घुमने की तृषणा, यहाँ जाओं, वहाँ जाओं, यह दखूं, वह दखूं, इतकी तृषणा, तृषणा का कोई एक खेतर थोड़े तुझे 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 तुझ अपना कल्यान किये और जो बन सका दूसरों को सही रास्ता बताए सभी महापुर्शों ने यह किया है लेकिन कुछ लोग अत्यां तृष्णा में पढ़ जाते हैं हम दुनिया भर को बदल करके रख देंगे इतका परिणाम क्या है हाए हाए करके दुनिया से विदा हो जाना जिने हम बदलना चाहते हैं जिनका कल्यान करना चाहते हैं क्या उनके मन में कल्यान की कामना है समगने जरुरत है अब जहां पर यह नियम है कोई कि यहाँ पर सस्तंका आजन है इतने सी इतने समेश्च Whenever सस्तंका आजन हैं लोग आते हैं तो प्रवक्ता वहां अपनी बात बता देते हैं लेकिन जिनको अपनी बात बता रहे हैं वो बड़क इदने की नागर को है कि इतने मात्रा में किस रूप से उसको कितना घृहन कर रहे हैं तो शूपत पार निरवर है। भी पुट्सकता हैं। जिनंहें हम बदलना चाहते हैं उन उनके बदलने की कामना भान भाव ही नहीं है। तो कैसे बदलेंगे, जिनका हम कल्यान करना चाहते, वो अपना कल्यान करना ही नहीं चाहते हैं, तो का जबरती कल्यान करें, गंडा मार मार करके, तो इस तृष्णा के मैं दुनिया भर को बदल डालूंगा, दुनिया भर कल्यान कर डालूंगा, और इस तृष्णा में अपन संसार हाई हाई में जा रहा है सब हाई हाई में पड़े तृष्णा में पड़े हुए हैं और तृष्णा का परिणाम केवल दुख पीड़ा और कुछ नहीं है मेहनत करें जो आदमी जिस छेत्र में है उस छेत्र में मेहनत करें आलसी बन करके बैठे रहने वाला आदमी कुछ नहीं कर सकता ना लौकिक छेत्र में आगे बढ़ सकता है ना अधादमी छेत्र में आगे बढ़ सकता है लेकिन मेहनत की भी एक सीमा होती है उन्नती की एक सीमा होती है निश्यम नहीं है निश्यम यदि हम कह सकते हैं तो आपने संतोष में कह सकते हैं चिन्हों ने संसार का राग त्याग दिया संसार से जो पूर्ण दाशीन हो गए विरक्त हो गए और अपने आप में जो इस्थित होगे सुरुपस्थ हो गए तो एक लाजम का सकते हैं कि सुर्पिसिती निश्शीम है लेकिन उसकी तृष्णा नहीं होती है क्योंकि वहां तो पूर्ण संतोष है संतोष नहीं है तो आत्मिसिती कैसे है सुर्पिसिती को कोई सीमा में हम थोड़े बान सकते हैं उसकी इतनी सीमा है लेकिन बाकी और चेत, भावति के स्थिती में कोई उन्ति निस्रीम नहीं है, प्रचार चेत्र में कोई निस्रीम नहीं है, सब की अपनी एक सीमा है, महनत करना अलग बात है, तष्टना में पढ़ जाना की इतना एकर्णूंग में, वो अलग बात है, महनत करने वाला आदमी हाई हाई में नहीं पड़ा रहता है, जो लोग निरंतर दाघए धाण रहे हैं, खानी पिने भी फूर्सत नहीं हैं, वो तष्टना के पीछे दिवाना बने हुए हैं, और और दौरतें दौरतें बस दुनिया से बिदा हो गए जो धनिक अठा भी किये उसका भी सुख भोग नहीं पाए हर्ष शोक सब माही समाई सभी लोगों के मन में हर्ष और शोक समाई हुए है भावतिक उपलब्धि की तृष्णा में जो आदमी पड़ेगा वह हर्ष और शोक से कभी अपने को बचा नहीं सकेगा भावतिक उपलब्धि में जो हर्ष मानेगा थोड़ा सा धन मिल गया हर्षित हो गया आदमी बड़ा प्रसंद हो गया थोड़ा सा सम्मान मिल गया बड़ा प्रसंद हो गया खाने पिने की अनकुल चीज मिल गई, बड़ा हर्शित हो गया कहीं गए, बड़ी सुधा मिल गई, हर्शित हो गया तो ऐसे आदमी को सोकित होना ही होना है क्योंकि जो अनकुलता मिली है, वो अनकुलता ना तो हर समय मिलेगी और ना हर जगः मिलेगी जैसे खाने पिने को मिला, बड़िया बड़िया जैसे मन चाहता था, उसको देख कर के हर्शित हो गये दूतरी जगह जाओगे वहाँ वैसे खाने पर निक चीद नहीं मिलेगी तो शोक होगा और शोक ही नहीं होगा उन लोगों पर ते गुस्सा भी होगा ये बड़े लोग अनारी लोग हैं समझते नहीं हैं हमारी विशेष्टा को ऐसे हमारे लिए ब्यवसा करनी चाहिए गुस्सा भी होगा तो समसारी कुप लबधी में जो हर्ष मानेगा उसे शोक में डुबना ही होगा वो शोक से बच नहीं सकता हर्ष के पिछे शोक आना ही आना है अनकुलता में जो हर्षित होगा उसे शोकित होना ही होगा क्योंकि पर्तकुलता आएगी आएगी अनकुलता कब तक रहेगी उन्नती कब तक रहेगी उन्नती का अंत पतन होना ही होना है मिलन का अंत बियोग होना ही होना है तब आदमी शोक से कैसे बचेगा और जो हर सोक में निरंदा डुबा हुआ है उसके जीवन में पंतोष कहा है शांती कहा है प्रसनता कैसे रह सकती है अनकुलता आएगी प्रतकुलता आएगी और जो दोनों को सहने के लिए तैयार है किसी परसिती में अपने मन को जो बांध कर नहीं रखता है वो हर सोक से उपर उठ जाता है कहीं भी अपने को किसी परसिती का गुलाम नहीं बनाना चाहिए आदमी को जो किसी परसिती गुलाम बनाएगा उसकी कैसे रह सकेगा थोड़े उसका मन घड़ी की पेंडलां के समान डुलाइमान होता रहेगा यह ठीक है कि अनकुलता संसार में हर आदमी को परी है ज्याने को भी अनकुलता परी होती है लेकिन ज्याने अनकुलता का गुलाम नहीं होता है वो अनकुलता में जी लेता है बस उसका मन उस अनकुलता से भी उपर होता है अनकुलता में जीते हुए भी उसका मन उससे उपर उठा हुआ है इसलिए परतकुलता आने पर भी वह दुखी नहीं होता शोकित नहीं होता पिडित नहीं होता है वह संतुलित रहता है और जो हर्स और शोक में संतुली थे वही तो ग्यानी है मिलन में, बियोग में, हानी में, लाभ में, मान में, अप्मान में जो सम रहता है वही तो ग्यानी है यहां तायब करते हैं कि हर्स शोक सब माहि समाई संतार में देखता हूँ मैं कि सब लोगों का मन हर्ष और शोक में डुबा हुआ है हर्ष सब लोग हर्ष शोक में समाय हुए है और इसका परिणाम जीमन भर अशांत बने रहना है जो सभी प्रसितियों का सामना करने में तयार रहता है जो जैसा आ गए उसको स्विकार कर लिए तब न हर्ष होगा और न शोक होगा अब सहज अनकुलता मिली सुधा मिली पभाविखी उसमें अच्छा लगता है तो यह कोई हर्ष की बात नहीं उसमें उसमें गुलाम होना नहीं है हंकर हंकर सब बढ़ बढ़ गयू हाहा मरमन काहू पयू तो आप कहते हैं बड़े बड़े लोक अलानवाय लोग सब हंकर हंकर करके हाय हाय करके चले गए और चले जा रहे हैं प्रन्तु हाहा मरमन काहू पयू एजो हाहा का मरम आपनी पिड़ा का मरम पिड़ा का भेद लोक जान नहीं पाएं या आज भी जान नहीं पा रहे हैं ऐसा नहीं है कि जो निर्धन लोग हैं, गरीब लोग, वे ही दुखी होकर कि यहां से गए या वे ही लोग आद दुखी हैं जिनके पास खाने पिने की तो कोई चिंता नहीं है, बहुत धन भरा हुआ है, वे लोग भी तो दुखी हैं वे भी तो हाई हाई में पड़े हुए हैं, तो यह हाई हाई का कारण क्या, धन का नहोना हाई हाई का कारण नहीं है, स्विधा न मिलना यह हाई हाई का कारण नहीं है, यह दुख का कारण नहीं है, धन तो जीवन निर्वाह का साधन है, वो धन से दुख दूर नहीं हो जाता सम्मान मिलने से सुधर मिलने से दुख दूर नहीं हो जाता है दुख का कारण तो अज्ञान है तृष्णा है और यह बात लोग समझ पाते नहीं है तो अज्ञान और तृष्णा का त्याग जब तक नहीं होगा तब तक हाय हाय दुख से आदमी बचेगा कैसे असंतोष जहां है वहाँ आदमी हाय हाय से बचेगा कैसे दुख से बचेगा कैसे समान लोग ही नहीं जिन्हें कोई नहीं जानता ऐसे लोग ही नहीं बड़े बड़े पुझ प्रत्रिश्थित दुनिया में जिनके नाम का डंका बचता है वह लोग भी तो हाय हाय करके चले गए क्यों कि उनके अंदर से भी ना अज्ञान मिटा था ना असंतोष मिटा था अब असंतोष यही सश्य बड़े दुख का खारन है सहब नहीं कहा है कि संतोष संतोष सुक है रहुद हिर्दे जुड़ाए ऐ संतो संतोष में सुख है संतुष्ट हो जाओ तो तुम्हारा जलता हुआ मन शीतल हो जाए शान्त हो जाए, त्रिप्त हो जाए लेकिन संतोष्ट करना चाहिए ये बात ही लोगों समझ में नहीं आती है तो जब बात समझ में नहीं आएगी तो हाहा का मर्म लोग जानेंगे कैसे दुख का मर्म लोग समझेंगे कैसे तो अज्ञान, त्रिशना, अतन्तोष्ट ये ही दुख के कारन है और लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे है इसलिए सब के सब हकर हकर करके दुख, शोब, शिकायत, त्रिशना जलन में पढ़ करके यहां से चले गए और आज चले जा रहे हैं जो संतुष्ट है वही आदमी आज सुखी है और वही आदमी सब समय सुखी रहेगा कि यहां सब अझानल झाम बजय आज revers यहीं WA